नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ गवार फली की खट्टी वाली दाल। अब देखिए, गवार फली एक ऐसी सब्जी है ना, शायद ही बच्चे हो या बड़े उनको पसंद आती है। अब ये जो दाल है ना, अगर आपने उन्हें उनको ये खिला दी ना, उनको पता भी नहीं चलेगा। और ये दाल इतनी स्वाद वाली होती है ना, उसके लिए देखिए एक बाउल में आपको डाल देना है आधा कप हरी मूंग की दाल, आधा कप मसूर दाल और आधा कप चना दाल। इन तीनों को अच्छे से मिलाने मिला लेना है इस तरह से और इसे हमें अच्छे से वॉश कर लेना है, यानी कि धो लेना है। इसके अंदर फिर से पानी डालकर हमें रख देना है इसे 10 से 15 मिनट तक भिगोने। टाइम है तो भिगोए, वरना कोई बात नहीं, तुरंत भी बना सकते हैं। अब गैस को ऑन करके मैंने ये कुकर रख दिया, इसके अंदर ये तीनों दाल हम डाल देंगे। और यहाँ पर मैंने गवार फली को इस तरह से काट कर रख दिया था, ये हम 100 ग्राम इसके अंदर डालेंगे। और इसी के साथ एक कच्ची कैरी काट कर डाल दे, गुठली निकाल लेना, छिलका निकाल लेना, छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर इसके अंदर डाल देना। दो ग्लास पानी, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार डाल देना। एक बार अच्छे से मिक्स करने के बाद कुकर का ढक्कन दे देना है और इसे हमें तीन से चार विसल यानी कि तीन से चार सीटी आने तक पका लेना है। प्रेशर जैसे निकल जाए उसके बाद ही ढक्कन को खोलना और इसे अच्छे से मिला लेना। तो ये जो खट्टी वाली गवार फली की दाल है ना, बहुत ही अच्छी लगती है। अब देखिए गैस को ऑन करके मैंने एक कढ़ाई रख दी है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो इसके अंदर हमें डालना है एक चौथाई चम्मच राई, चुटकी भर हींग और इसी के साथ एक इस तरह से कटा हुआ लंबा प्याज और दो हरी मिर्ची इस तरह से लंबी कटी हुई। हल्का सा ही भूनना है, इसका कच्चापन दूर हो जाए ना, एक मिनट तक ही भूनना। फिर दो टमाटर कटे हुए डाल देना और इसे ना एक से दो मिनट तक भूनना ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद इसके अंदर एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। नमक हल्दी ना हमने दाल को पकाते वक्त भी डाला था, इसलिए अपने स्वाद के अनुसार डालना। अच्छे से मिक्स करते हुए दो मिनट तक मसालों को भूनना। उसके बाद ये पकी हुई दाल, गवारफली सभी चीज़ें इसके अंदर डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक गिलास पानी और डालना है। और बस इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हमें पकाना है लगभग छः से सात मिनट के लिए। इसे खुला ही आपको पकाना है, बीच बीच में इस तरह से मिलाते रहना और इसे पकाते रहना। बस थोड़े से धनिया के पत्ते डाल दें और इसे पका लें। ये जो गवार फली की खट्टी दाल है ना, जब आप इसे चखेंगे ना आपको इतना मज़ा आ जाएगा ना, सच बता रही हूँ, बिल्कुल भी इसकी झूठी तारीफ़ नहीं आई है। देखिए अब मैंने इसके अंदर डाल दिया आधी चम्मच बटर यानी कि मक्खन। आप चाहे तो इसकी जगह पर घी भी डाल सकते हैं या कुछ भी ना डालें, कोई बात नहीं। तो लगभग यहाँ पर छः से सात मिनट हो गए हैं और ये गवार फली की खट्टी वाली दाल बनकर तैयार है। इसे एक बार तो आप ज़रूर ट्राई करना है, बार बार बोल रही हूँ मतलब कुछ तो है इसमें बात, ऐसा नहीं कि मैंने बनाई है, पर सच्ची में ये बहुत ही स्वाद वाली है। इसे चावल या फिर रोटी पराठे के साथ आप ले सकते हैं। तो ट्राई कीजिए और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना जाए। Thank you for watching.